जो नहीं होने वाला है, वो हो जए, इसी आकंख्या में तो दुख की उत्पती है, क्यूंकि वो नहीं होगा और तुम दुखी होगे, जबान हो, जबानी को थीर बना लेने की आकंख्या है, सदा जबान हो, ये नहीं होगा, कभी नहीं हुआ, ये हो नहीं सकता, ये नियम के विपरित है, तुम असंभब की कामना कर रहे हो, फिर कामना तुटेगी, पूरी तो हो नहीं सकती, तुटेगी ही, तब विवसाध होगा, तब गहन अंधरे में खो जाओगे, और तब ऐसा लगेगा कि पराजित हुए, पराजित सिर्फ कामना हुई, तुम नहीं, लेकिन काम समझा था एक अपने को, इसलिए लगता है पराजित हुआ, फिर भी सिखोगे नहीं, फिर फिर ख्यनभंगरों को पकड़ोगे, पाने के बबले को थीर बनाने की अकंख्या है, जो फुल तुमारी बगिया में खिला, सदा खिला रहे, ऐसा ही खिलता रहे, ऐसे ही सुगंद उठती रहे, जरेगा फुल कल्सुआ, पंखुडियां गिरेंगी धुल में, तब तुम रोगे, तम तब आशुस समभाले ना समलेंगे, लेकिन तुम्हारे रोने का कारण तुम ही हो, तुमने गलत चाहा था, तुमने असंभब चाहा था, जो नहीं होता है, बैसा चाहा थ इसलिए भी साथ है, कास, तुम देख लो, उसे जो होता है, और वही चाहों, जो होता है, तो चाहा मर गई, चाहा का अर्थी ही है, जो होता है, उसके बिपरित चाहना जैसा नहीं होता है, वैसा चाहना जो होता है, उसके सिक्रिती, उसके साथ समरस हो जाना, जाहा मर गई, जवानी बुडी हो जाती है तुम भी स्विकार कर लेते है जीवन मृत्यु में परिणत हो जाता है तुम अंगीकार कर लेते हो सुक दुखों में बदल जाता है दिन रातों में ढल जाता है तुम जरावी नुच नहीं करते तुम करते हो जो होता है होता है, जैसा होता है, वैसा ही होगा, तो कहां वासना है, वासना सदा विफरित की वासना है, इस विफरित की आकंख्या को बुद्ध ने कहा है, तनाहा तुरुष्णा